Uniform civil code पे अलग अलग फिलोसफर्स क्या सोचते हैं वो तो डिबेट हमने कर ली है, लेकिन अब कोशिश करते हैं इसको समझने की जो की इशूज़ हैं इनमें उनके बारे में जानने के लिए कि क्या वैल्यूज़ हैं जो दांव पे हैं, किन किन फिलोसफिकल स्कूल वाले आपस में ये डिबेट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं हूं संदीप सिंह और आज Uniform Civil Code को एक नए तरीके से डिबेट करके देखते हैं, उस डोमेन में सिचुएट करके देखते हैं, ताकि आपके पास कुछ और भी पॉइंट्स हो इस विषय को डिबेट करने के लिए। तो सबसे पहले जैसे हमने बताया हुआ है, Uniform Civil Code बेसिक इस आधार पे बेस है कि स्टेट के पास कितनी पावर है कि वो लोगों के पर्सनल डोमेन में जाके कानून बना सके। इसमें आप स्टेट के इमरजेंस से लेके सारी कहानियाँ पढ़ सकते हैं, किस स्टेट के पास कितनी पावर है, कहाँ अलग अलग तरीके से होती हैं, फिर अथॉरिटेरियन स्टेट, टोटलिटेरियन स्टेट और बाकी तरह के स्टेट के जो वर्जन्स होते हैं, कहाँ पे ये ज़्यादा परमिसिबल है, कहाँ पे कम परमिसिबल है। फिर एक लिबरल स्पेस जो है, खासतौर पे लिबरल डेमोक्रेटिक स्टेट जिसे हम जानते हैं, जो वर्ल्ड लेवल पे सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड है और जिसे एक वैल्यू की तरह ट्रीट किया जाता है, वो कैसे इन चीज़ों को हैंडल करेगा, वो देखने के लिए जो हम Key Debates हैं वो समझने की कोशिश करेंगे। तो जो पहला डिबेट है इस पर इंटीग्रेशन वर्सेस प्लूरलिज्म। अब इस डिबेट को देखने की कोशिश करें, इंटीग्रेशन क्या मतलब है? इंटीग्रेशन मतलब है कि सबके अंदर सबको एक साथ मिला के रख पाने का, कंसोलिडेट करने का और एक नेशन के तौर पे एक जैसा हो जाने का। तो इंटीग्रेशन के भी अलग अलग तरीके हैं। तो इंटीग्रेशन वाले कहीं ना कहीं मानेंगे कि यूनिफॉर्म जो सिविल कोड है वो एक लीगल कोड है जो लोगों को इंटीग्रेट करता है, जोड़ता है, क्योंकि एक कानून हो जाएगा, सब लोग के सिमिलर कानून के अंतर्गत आ जाएंगे, सिमिलर हैबिट्स होंगी, तो कहीं ना कहीं लोग इंटीग्रेट होंगे, ये लॉजिक आएगा। और जो प्लूरल सिस्टम है, जो मल्टीकल्चरलिज्म से इन्फ्लुएंस्ड है, कल्चरल रिलेटिविज्म से इन्फ्लुएंस्ड है, वो कहीं ना कहीं बात करेगा कि सबकी कल्चरल डाइवर्सिटी अलग है, तो हमें सेपरेट पर्सनल लॉज चाहिए जो कि डिफरेंट रिलीजन पे बेस हैं। तो इंटीग्रेशन और इसके बीच का जो डिबेट है वो यही है कि इंटीग्रेशन के लिए कहीं ना कहीं यूनिफॉर्मिटी चाहिए लॉज में, खास तौर पे। इंटीग्रेशन के विदिन भी अलग अलग डिबेट हैं कि इंटीग्रेशन के तरीके भी हो सकते हैं, असिमिलेशन करना है कि आपको आइडेंटिटीज़ को सेपरेट रखना है, लेकिन लार्जर डिबेट यही है। प्लूरल जो प्लूरलिज्म है वो कहीं ना कहीं रिस्पेक्ट करेगा माइनॉरिटी कल्चर का, और इक्वल सिटीजनशिप की डिमांड जो है वो कहीं ना कहीं यूनिफॉर्मिटी में कन्वर्ट हो जाएगी इंटीग्रेशन वाले जोन में। फिर दूसरा जो इशू है जिस पे हम इसको डिबेट कर सकते हैं वो है इक्वलिटी और कल्चरल राइट। जब हम इक्वलिटी की बात करते हैं तो इक्वलिटी कहाँ से, जो खासतौर पे लिबरल स्टेट होता है उसमें इक्वलिटी एक की कॉन्सेप्ट है, जहाँ पे कानून के समझ सभी समान है ये माना जाता है। अब कल्चरल राइट वो राइट होते हैं जो लोगों को लोगों की लाइफ को एक मीनिंग देते हैं उनके कल्चरल अटैचमेंट की वजह से। डिफरेंट तरह के लोग डिफरेंट रिलीजन फॉलो करते हैं, उनके कल्चरल अफिलिएशंस होते हैं, और बहुत लोग का ये मानना है, खासतौर पे चार्ल्स टेलर या जितने मल्टी कल्चरल थिंकर हैं, कि रिकग्निशन इंपॉर्टेंट पार्ट है इंसान का, कि इंसान तभी इक्वल फील करेगा जब आप उसके कल्चर को रिकग्नाइज करेंगे। तो एक इक्वलिटी वाला जो जोन है, जो फॉर्मल इक्वलिटी का जोन है, वो Uniform Civil Code डिमांड करेगा कि सबको आप यूनिफॉर्म लॉ के अंदर रखिए।
और उस तरह से ऑपरेट कीजिए ताकि इक्वलिटी आ पाए। फेमिनिस्ट जो आर्ग्यू करेंगे वो भी इस तरह की इक्वलिटी के बारे में आर्ग्यू करेंगे। लेकिन जो कल्चरल राइट वाले हैं वो बात करेंगे कि हमें, हमारी जो कल्चरल आइडेंटिटीज़ हैं उस पर जो भी चीज़ें प्रहार कर रही हैं उनको आपको रोकना पड़ेगा, और हम तभी इक्वल और बेटर फील करेंगे जब हमारे कल्चरल राइट की रिस्पेक्ट होगी। तो ये जो डिबेट है इक्वलिटी वर्सेस कल्चरल राइट की, ये इस तरह से आप देख सकते हैं। फिर अगला जो एक डिबेट है इंपॉर्टेंट वो है individual rights versus group right. अब इस डोमेन में कैसे रिलेटेड है ये देखने की कोशिश करेंगे। इंडिविजुअल राइट जब भी हम खासतौर पे लिबरल स्टेट में बात करते हैं तो वहाँ पे इंडिविजुअल राइट ही बेस पे है कि लोगों का है, आपके व्यक्तिगत अधिकार ही हैं वहाँ पे जिनके बारे में बातें करी गई हैं। फिर धीरे धीरे करके ग्रुप राइट का कॉन्सेप्ट आता है कि क्या कुछ ग्रुप्स के भी अधिकार हो सकते हैं, जैसे मल्टी कल्चरल राइट जो होते हैं वो ग्रुप बेस्ड राइट होते हैं। ऐसे और भी जो मार्जिनलाइज ग्रुप हैं, खासतौर पे आयरिस यंग को आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी ग्रुप राइट्स के बारे में बातें करते हैं। तो यूनिफॉर्म जो सिविल कोड है वो कहीं ना कहीं इक्वल लीगल राइट की बात करेगा सभी इंडिविजुअल को कि आपकी आइडेंटिटी क्या है, आप किस रिलीजन में है, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमारे लिए हमारी नज़र में आप बराबर है, तो आपके पास ये अधिकार है कि आपका डिवोर्स हो तो आप क्या कर सकते हैं, डिवोर्स या कोई भी केसेस जो हैं उसमें आप कैसे कर सकते हैं, कैसे ट्रीट कर सकते हैं, सब एक एक नज़रिए से देखे जाएंगे और व्यक्तिगत अधिकार है। जो ग्रुप डिफ्रेंशिएटेड राइट वाले हैं वो मानेंगे कि हमें डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी चाहिए अपनी फैमिली के मैटर पे और पर्सनल मैटर पे डील करने के लिए, कि वो कल्चरल बेस पे भी ग्रुप अपने समूह के आधार पे कुछ अधिकारों की मांग करेंगे कि हमारे पास ये अधिकार होना चाहिए कि हम अपने फैमिली को कैसे चलाना चाहते हैं, अपनी फैमिली के साथ कैसे रिश्ता रखना चाहते हैं, अपनी व्यक्तिगत रिश्तों में कैसे रहना चाहते हैं, ये हमें आज़ादी चाहिए। तो ये ग्रुप राइट की तरह डिमांड होगा। तो इस तरह से भी आप डिबेट कर सकते हैं। एक साइड से खासतौर के आपको लिबरल जितने थिंकर्स हैं, एक एलिटेरियन थिंकर भी ला सकते हैं, दूसरे साइड से आपको मल्टी कल्चरल थिंकर खासतौर पर आयरिस यंग और इन लोग को ला के आप डिबेट कर सकते हैं इस विषय पे। फिर एक जो इंपॉर्टेंट डिबेट का इशू है वो है सेकुलरिज्म वर्सेस रिलीजियस फ्रीडम। तो सेकुलरिज्म कहीं ना कहीं न्यूट्रल लीगल कोड डिमांड करता है, जो किसी एक ग्रुप को प्रिविलेज नहीं करता है किसी दूसरे ग्रुप के ऊपर। और पर्सनल जो लॉज होते हैं, मतलब सेकुलरिज्म कैसे पर्सनल लॉज के अगेंस्ट है वो समझने की कोशिश करते हैं कि जब भी सेकुलर चीज़ें होंगी तो सेकुलरिज्म कहेगा कि हम लोगों को इक्वल बनाएंगे, और उसके लिए यूजुअली तो जो रियल सेकुलरिज्म का आइडिया है वो ये है कि चर्च और स्टेट सेपरेट रहेंगे, लेकिन बहुत बार अभी जो लेटेस्ट इक्वी डिस्टेंस और इस तरह के मामलों के बाद आए हैं उसमें है कि स्टेट की पावर कितनी है लोगों की लाइफ में इंटर करने का, तो पर्सनल लॉज जो हैं वो स्टेट की पावर को लिमिट करते हैं और सेकुलरिज्म को भी लिमिट करते हैं। तो ये दोनों का रिलेशन है। फिर हम बात करेंगे रिलीजियस फ्रीडम की कि रिलीजियस फ्रीडम क्या होती है। रिलीजियस फ्रीडम कहीं ना कहीं आपकी फैमिली से रिलेटेड भी फ्रीडम हो सकती है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल सेकुलरिज्म है और रिलीजियस फ्रीडम है उसके बीच में एक टेंशन है, उस पर हम यूसीसी को डिबेट कर सकते हैं कि सेकुलरिज्म कहीं ना कहीं डिमांड करेगा कि इक्वल लीगल कोड हो, पर्सनल लॉज ना हो, और जो रिलीजियस फ्रीडम वाले आर्गूमेंट हैं वो डिमांड करेंगे कि उनकी फ्रीडम के तहत ये दिया जाना चाहिए कि वो अपने पर्सनल फैमिली मैटर कैसे हैंडल करना चाहेंगे।
फिर आखिरी जो पॉइंट है जिस पे और भी आप डिबेट कर सकते हैं, खासतौर पे कीवर्ड्स को आपको याद रखना है। इस तरह के जो कीवर्ड्स होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं लिखने में भी, कहीं भी आप लिख रहे हैं या डिबेट कर रहे हैं। उनमें एक है लीगल यूनिफॉर्मिटी और कॉन्टेक्चुअल डाइवर्सिटी। कि एक तो लीगल यूनिफॉर्मिटी का मतलब है कि कानून के तहत सब लोग बराबर हैं और सभी जगह ये नहीं कि एक एरिया में दूसरा कानून है, दूसरे में दूसरा कानून है, एक यूनिफॉर्मिटी होती है कानून में। तो पर्सनल लॉज में भी हमें कहीं ना कहीं जो लोगों के अलग अलग ज़िंदगी हैं, जिस तरह से जीने के तरीके हैं, उनमें भी हमें यूनिफॉर्मिटी लानी पड़ेगी और सभी व्यक्तियों का नेशन वाइड एक कानून होना चाहिए। कॉन्टेक्चुअल डाइवर्सिटी ये होता है कि कहीं ना कहीं India का जो कॉन्टेक्चुअल डाइवर्सिटी है, किसी भी कंट्री का जो कॉन्टेक्चुअल मतलब रियल में कितनी डाइवर्स सोसाइटी है, कैसे उनके जीने के तरीके हैं, कितने रिलीजियस और कम्युनिटीज़ और कल्चर एसोसिएटेड है, इन चीज़ों को ध्यान दे के कानून बनने चाहिए। और इन पाँचों टॉपिक पे जैसे लीगल यूनिफॉर्मिटी, डाइवर्सिटी, फिर सेकुलरिज्म, रिलीजियस फ्रीडम, इंडिविजुअल और ग्रुप राइट, इक्वलिटी और कल्चरल राइट और इंटीग्रेशन और प्लूरलिज्म, इन सारे विषयों पे जब आप डिबेट करते हैं तो आपको ना सिर्फ ये टर्म समझने हैं बल्कि डिबेट कैसे दोनों साइड से करेंगे वो भी आपको समझ में आना चाहिए। फिर कुछ और बातें भी हैं कि कैसे सिर्फ रिलीजियस डोमेन में इन चीज़ों को सिचुएट नहीं कर सकते, आप ट्राइबल आइडेंटिटी से भी जोड़ सकते हैं, बहुत सारी जो कल्चरल एस्पेक्ट हैं उससे आप जोड़ के देख सकते हैं इस डिबेट को। तो इस डिबेट में हमने समझने की कोशिश की कि जो की पॉइंट्स हैं उनसे कैसे हम डिबेट कर सकते हैं, पकड़ के उनको, और उनके आसपास डिबेट करने से क्या आर्ग्यूमेंट्स निकल के आ सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। लगातार ऐसे वीडियो देखते रहिए। मैं हूं संदीप सिंह और ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे आपको डिबेट करने के लिए। और नए नए विषयों पे अगर आपको डिबेट चाहिए तो आप टाइप करके वो लिख के कमेंट में भेज दें कि इस विषय पे हमें एक ऐसा ही सैद्धांतिक डिबेट चाहिए जिससे हम बेहतर तरीके से डिबेट कर पाएँ। आपको बहुत ही जल्द वो डिबेट मिल जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।